Hello everyone, welcome back to another video from Bio Hub. और इस वीडियो में हम एक नए चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं, breathing and exchange of gases. और आप बोल सकते हैं हम रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में हम डील करेंगे। और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पहले ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम या जनरली Respiration का एक ओवरव्यू देखेंगे, एक इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कौन-कौन से टॉपिक आज यहाँ पे कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Breathing क्या होता है और Breathing किस तरह से Respiration से डिफर करता है उसके बारे में हम बात करेंगे। और दूसरा हम बात करेंगे कुछ रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स। फॉर एग्जाम्पल हम जानते हैं ह्यूमंस के पास लंग्स होता है Respiration के लिए, उसी तरह से अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के पास अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं। लंग्स को छोड़ के और भी कई सारे ऑर्गन्स होते हैं जो कि Respiration में यूज़ होते हैं या Breathing में यूज़ होते हैं। उन सब के बारे में हम एक-एक करके यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं कुछ इंट्रोडक्शन से। सो, हम जानते हैं हमारा जो रिएक्शंस होते हैं हमारे बॉडी में, ओके, जो भी एरोबिक रिएक्शंस होते हैं उसके लिए ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी होता है। ऑक्सीजन कहाँ पे यूज़ होगा? ब्रेकडाउन करने में यूज़ होता है। बहुत सारे सिंपल सब्सटेंसेस जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में फॉर्म होता है उसका फर्दर हमें ब्रेकडाउन करना होता है। तो सवाल ये उठता है कि हम ब्रेकडाउन क्यों करते हैं। अगर हम स्टार्टिंग से देखें, जब हम कोई फूड लेते हैं, फूड लेने के बाद वो कहाँ पे चला जाएगा? माउथ के थ्रू इंटेस्टाइन में चला जाएगा, स्टमक में चला जाएगा। और फूड क्या होता है? एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता है। सो इसी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को बॉडी डायरेक्टली तो एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, इसीलिए हम क्या करते हैं, फूड को फर्दर ब्रेक डाउन करते हैं छोटे-छोटे पार्टिकल्स में। और ये पार्टिकल क्या कहलाते हैं? ये सिंपल कंपाउंड कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें ग्लूकोज, ग्लूकोज हो गया, या फिर हम बात करें अमाइनो एसिड्स जो कि बहुत सारे एंजाइम होते हैं इन, इनको फॉर्म करते हैं। उसके साथ साथ फैटी एसिड्स, ये सारे बायोमोलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। सिंपल बायोमोलिक्यूल्स में फूड का कन्वर्जन हो जाता है। सो हमें क्या मिलता है? सिंपल पार्टिकल्स मिलते हैं और इन्हीं पार्टिकल को क्या करता है, इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब कर लेता है। सो इंटेस्टाइन जब इनको एब्जॉर्ब कर लेगा, एब्जॉर्ब करके कहाँ लेके जाएगा? ऑर्गन्स में लेके जाएगा। ऑर्गन्स में लेके क्या करने वाले हैं हम? फर्दर यहाँ पे जो भी हमें सिंपल सब्सटेंसेस मिला इनको हम क्या करेंगे, यूज़ करेंगे किसी ना किसी मेटाबॉलिक रिएक्शन में, या फिर हम क्या करते हैं, इनका ब्रेकडाउन करते हैं और ब्रेकडाउन करने के बाद इनसे हम एनर्जी गेन करते हैं। So breakdown of these simple compounds और this simple substrate and we convert these into ATP और एनर्जी। फॉर एग्जाम्पल जब हम ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करते हैं तो हमें क्या मिलता है, एटीपी मिलता है।
उसी तरह से एमिनो एसिड का जब ब्रेकडाउन करेंगे तब क्या मिलेगा, एटीपी मिलेगा। फैटी एसिड का ब्रेकडाउन करके भी हम क्या ले सकते हैं, एटीपी गेन कर सकते हैं। सो हमें जो एनर्जी मिलता है फूड लेने के बाद वो कैसे मिलता है? सबसे पहले फूड जो कि एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता है वो सिंपल इंटरमीडिएट्स में कन्वर्ट हो जाता है, जैसे कि glucose, amino acids, fatty acid. उसके बाद इन सिंपल कंपाउंड्स को हमारा बॉडी के जो सेल्स होते हैं, मोस्टली हमारे इंटेस्टाइन में जो सेल्स होते हैं वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं। एब्जॉर्ब करने के बाद सेल में ये चला जाता है और सेल में जाने के बाद क्या होता है, इन सब्सटेंस का ब्रेकडाउन होता है और वहाँ से हमें एटीपी मिलता है। सो, यहाँ पे ऑक्सीजन का रोल कहाँ आता है वो हम बात करेंगे। अभी तो हमने देखा ये जो सिंपल कंपाउंड्स होते हैं उनका ब्रेकडाउन होता है, तो यहाँ पे जो ब्रेकडाउन होगा इसी जगह पे क्या यूज़ होता है, ऑक्सीजन यूज़ होता है। और फाइनली हमें क्या मिलता है, यहाँ से एटीपी मिलता है। एटीपी के साथ साथ हमें क्या मिल जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाता है। मतलब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड हमारे सेल में प्रोड्यूस होते हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं, by the breakdown of these glucose, amino acids and fatty acids. इसके बाद एक सेल में कार्बन डाइऑक्साइड का एक्यूमुलेशन हो जाएगा और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड एक सेल के अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में एक्यूमुलेट हो गया है ब्रेकडाउन करने के बाद, इसको हम चाहते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड सेल के बाहर चला जाए, क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड कैसा होता है, ये टॉक्सिक होते हैं। टॉक्सिक होने की वजह से हम चाहते हैं ये सेल से बाहर चले जाए और एक्सचेंज में हम क्या लेते हैं, ऑक्सीजन इसके अंदर ले लेते हैं, जो कि हमारे जो ब्रेकडाउन का प्रोसेस है उसमें यूज़ हो जाता है। सो ये था इंट्रोडक्शन वाला पार्ट जहाँ कि हमने देखा कि ऑक्सीजन कहाँ पे यूज़ होता है। उसी तरह से एक और छोटा सा टॉपिक है Breathing एंड Respiration हम किसे बोलते हैं। जैसे कि आप जानते हैं जो Breathing होता है, Breathing का मतलब क्या है, Exchange of Gases. जैसे कि हम लंग्स में क्या करते हैं, बाहर से या एनवायरनमेंट से हम ऑक्सीजन लेते हैं, ऑक्सीजन लेने के बाद ऑक्सीजन लंग्स में आ जाता है और फाइनली लंग्स के पास क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है बहुत ज़्यादा अमाउंट में। लंग्स के आसपास के जो ब्लड वेसल्स होते हैं ये कहाँ से आता है, टिश्यू से आया हुआ होता है। और फाइनली ये हम क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को एल्वियोली में इस तरह से डिपॉजिट कर देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चला जाता है और यहाँ पे जो ऑक्सीजन आया हुआ है उसको फर्दर हम बॉडी के अंदर ले लेते हैं या ब्लड वेसल्स के अंदर ले लेते हैं। तो ये जो होता है Exchange of Gases लंग्स में होगा, एल्वियोली में होगा। और कहाँ पे होता है Exchange of Gases, ये होगा टिश्यू लेवल पे भी, क्योंकि टिश्यू में क्या एक्यूमुलेट हुआ होता है, टिश्यू में बहुत ज़्यादा अमाउंट में आपको कार्बन डाइऑक्साइड देखने को मिलेगा। टिश्यू के आसपास जो ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगे यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, ऑक्सीजन देखने को मिलता है, क्योंकि ये ऑक्सीजन कहाँ से आया है, लंग्स में Breathing के बाद ऑक्सीजन एक्यूमुलेशन हुआ है हमारे ब्लड में। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिफ्यूज़न हो जाएगा डिफ्यूज़न हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन होता है तो जो टिश्यू में कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है वो डिफ्यूज़ होके ब्लड में चला जाएगा और ब्लड में ऑक्सीजन का अमाउंट ज़्यादा होता है, सो डिफ्यूज़न होके ये टिश्यू लेवल में चला जाएगा। सो, दो जगह पे हम एक्सचेंज ऑफ गैसेस देखने को पाएंगे। पहला तो लंग्स, जहाँ के एल्वियोली अगर हम स्पेसिफिकली बात करें, और दूसरा पॉइंट है टिश्यू लेवल पे। सो, ये क्या था, एक्सचेंज ऑफ गैसेस था। सो, Breathing क्या है? Breathing आप नोस्ट्रल से जब ऑक्सीजन लेते हो या कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करते हो, उस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम Breathing बोलते हैं। और अगर हम एग्जैक्ट Respiration के बारे में बात करें तो मोर ऑफन क्या होता है, ये जो Breathing है और Respiration है, इन दोनों वर्ड को साइमल्टेनियसली यूज़ किया जाता है। लेकिन ये जो Respiration होता है इसके भी दो टाइप होते हैं। सबसे पहला एक्सचेंज ऑफ गैसेस, इसको भी आप Respiration बोल सकते हो। दूसरा क्या होता है, सेल्यूलर Respiration। सेल्यूलर Respiration का मतलब क्या है, अभी जैसे कि हमने थोड़ी देर पहले बात किया कि ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट होता है कोई भी मॉलिक्यूल को ब्रेक डाउन करने के लिए एरोबिक Respiration में, तो उसे हम क्या बोल देते हैं, सेल्यूलर Respiration बोल देते हैं। सो, ये था कुछ इंट्रोडक्शन। अब हम बात करने वाले हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के बारे में। आपको अलग-अलग तरह के एनिमल्स नज़र आएंगे। फॉर एग्जांपल कुछ फिशेस होते हैं, एम्फीबियंस होते हैं, रेप्टाइल्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं, ममल्स होते हैं। सो, यहाँ पे जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं ये सारे वर्टिब्रेट्स हैं। उसके साथ साथ हमारे पास बहुत सारे इनवर्टिब्रेट ऑर्गेनिज्म भी प्रेजेंट है। तो बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग टाइप के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स डेवलप हुए हैं, रेस्पिरेटरी सरफेसेस डेवलप हुए हैं on the basis of their simplicity, their complexity and उसके साथ साथ उनके पास जो सरफेस अवेलेबल है जहाँ पे कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो सकता है, उसके बेसिस पे बहुत सारे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं। कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला लोअर इनवर्टिब्रेट्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे मैं छोटा सा आपको ओवरव्यू बता देती हूँ एनिमल किंगडम के बारे में। सो एनिमल किंगडम में हम क्या देखते हैं, एनिमल किंगडम में हम देखते हैं दो तरह के एनिमल। सबसे पहला हम बात करते हैं इनवर्टिब्रेट्स के बारे में, जिनके पास की वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट नहीं होता। और दूसरा हम बात करते हैं वर्टिब्रेट्स के बारे में। वर्टिब्रेट के पास क्या होता है, वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट होता है। सो वर्टिब्रेट में कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पे आपको फिश देखने को मिलेगा, एम्फीबियंस देखने को मिलेंगे, उसके साथ साथ आपको रेप्टाइल्स देखने को मिलेंगे, उसके साथ आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे बर्ड्स और यहाँ पे देखने को मिलेंगे मामल्स। तो ये सारे आ जाते हैं हमारे वर्टिब्रेट के कैटेगरी में।
उसके बाद अगर हम बात करें इनवर्टिब्रेट के बारे में तो यहाँ पे आपको बहुत सारे फाइलम नज़र आएंगे। सो, बहुत सारे फाइलम में कौन-कौन से फाइलम आते हैं, यहाँ पे आपको स्पॉन्जेस देखने को मिलेंगे, सिलेंटेरेट देखने को मिलेंगे। स्पॉन्जेस को आप क्या नाम से जानते हैं, पोरीफेरा के नाम से जानते होंगे, पोरीफेरा आ गया। उसके बाद हम बात करते हैं सिलेंटेरेट्स के बारे में, सिलेंटेरेट के बाद हम बात करते हैं टीनोफोरा के बारे में, उसके बाद हम बात करते हैं प्लाटी हेलमिन्थ्स के बारे में। इसी तरह से बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे फाइलम इनवर्टिब्रेट के में। ओके, सो यहाँ पे हम दोनों इनवर्टिब्रेट के कुछ फाइलम, कुछ मेंबर्स के बारे में भी बात करेंगे और वर्टिब्रेट के कुछ मेंबर्स के बारे में भी बात करेंगे, जहाँ पे कि आपको अलग-अलग तरह के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स देखने को मिलेगा। सो, सबसे पहले बात करते हैं लोअर इनवर्टिब्रेट्स। नाम से क्या पता चल रहा है, ये इनवर्टिब्रेट तो हैं लेकिन लोअर इनवर्टिब्रेट है, मतलब इनका जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगा ये काफ़ी सिंपल होगा। लोअर इनवर्टिब्रेट मतलब ये ऐसे ऑर्गेनिज्म है, ये ऐसे इनवर्टिब्रेट्स हैं जो कि प्रिमिटिव हैं, बहुत पहले ये आए हुए थे। जैसे ही बॉडी का डेवलपमेंट होता है या फिर हम बात करें इवोल्यूशन में, सबसे पहले सिंगल सेल ही तो आया होगा। सिंगल सेल से क्या हुआ होगा, ये मल्टीपल सेल हुआ होगा। सबसे पहले यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म आए होंगे, उसके बाद मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म आए होंगे, उसके बाद फर्दर जो पहले डेवलप होगा उसका एक सिंपल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगा। सिंपल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के बाद ही क्या प्र-, क्या फॉर्म होता है, एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म या फिर एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्म होता है। उसी तरह से लोअर इनवर्टिब्रेट का मतलब क्या है, ये ऐसे इनवर्टिब्रेट हैं जो कि प्रिमिटिव हैं, बहुत पहले दुनिया में आए थे। सो लोअर इनवर्टिब्रेट में कौन-कौन आ जाते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं, एग्जाम्पल याद रखना यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ पे आते हैं स्पॉन्जेस, ओके, स्पॉन्जेस जो कि पोरीफेरा के मेंबर्स हैं। उसके बाद आते हैं यहाँ पे सिलेंटेरेट। सिलेंटेरेट एक अलग ही फाइलम है, सिलेंटेरेटा फाइलम है, उसके अंदर जो ऑर्गेनिजम्स आपको देखने को मिलेंगे उनको हम बोलते हैं सिलेंटेरेट। उसके साथ साथ आ जाते हैं इसके अंदर फ्लैट वर्म। फ्लैट वर्म कौन होते हैं, ये प्लाटी हेलमिन्थ्स के मेंबर है। सो ये कुछ एग्जाम्पल है लोअर इनवर्टिब्रेट का। ऐसा नहीं है कि इसको छोड़ के और कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है, लेकिन हम बस यहाँ पे एग्जाम्पल लिए हैं। और ये जो एग्जाम्पल हम के बारे में हम अभी बात कर रहे हैं, इन ऑर्गेनिज्म में Breathing कैसे होता है या फिर एक्सचेंज ऑफ गैसेस कैसे होता है, इन ऑर्गेनिज्म में एक्सचेंज ऑफ गैसेस आपको देखने को मिलेगा by simple diffusion. Simple diffusion का मतलब क्या होता है, कभी भी कोई भी कंपाउंड जब हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में मूव करता है तो हम उसे बोल देते हैं सिंपल डिफ्यूजन। और यहाँ पे जो सेल्स प्रेजेंट हैं, फॉर एग्जांपल स्पॉन्जेस हो गए, सिलेंटरेट्स हो गए, फ्लैट वर्म्स हो गए, ये सारे सिंपल ऑर्गेनिजम्स होते हैं। अगर स्पॉन्जेस के बारे में हम बात करें तो स्पॉन्जेस क्या होता है, ये लूज सेल्यूलर एग्रीगेट होते हैं, इनके पास एक प्रॉपर बॉडी प्लान नहीं रहता, इनके पास जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं वो लूजली ऑर्गेनाइज्ड होते हैं। सो यहाँ पे क्या होता है, अगर इनके सेल है, सेल है तो डेफिनेटली मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हो रहा होगा, सेल के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बिल्डअप हो रहा होगा। सो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है कैसे इसको बाहर भेजा जाए, इसको बाहर भेजा जाता है थ्रू डिफ्यूज़न। कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर भेज दिया गया, उसी तरह से Respiration के लिए ऑक्सीजन को बाहर से अंदर ले लिया जाता है। So lower invertebrate for example sponges, coelenterate and flatworms में आपको सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू एक्सचेंज ऑफ गैसेस देखने को मिलेगा। ये क्वेश्चन ध्यान रखना, आपसे बार बार पूछ लिया जाता है, डायरेक्ट आपको पूछते हैं फ्लैटवर्म में किस तरह का Breathing, अ, या फिर किस तरह का गैशियस एक्सचेंज देखने को मिलेगा, तो उसका सिंपल सा आंसर क्या है, सिंपल डिफ्यूजन। नेक्स्ट बात करते हैं अर्थवर्म के बारे में। सो अर्थवर्म में क्या प्रेजेंट है? अर्थवर्म का जो स्ट्रक्चर होता है या फिर उसका जो मॉर्फोलॉजी है उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि मान लो ये अर्थवर्म है तो अर्थवर्म के सरफेस ये मॉइस्ट सरफेस होता है, मतलब ये ड्राई सरफेस नहीं होता है, यहाँ पे मॉइस्चर प्रेजेंट होता है इस तरह का। सो, एक और चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जब भी किसी सरफेस के थ्रू एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहा है वो surface most of the time moist आपको देखने को मिलेगा। ये सरफेस मॉइस्ट की होंगे, आप खुद समझ सकते हैं। अगर कोई गैशियस एक्सचेंज हो रहा है किसी सरफेस के थ्रू, सो डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा, गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है तो फ्रिक्शन का भी जनरेशन होगा। सो अगर ये सरफेस मॉइस्ट रहा तो यहाँ पे फ्रिक्शन रिड्यूस होगा और ये सरफेस जल्दी से डैमेज नहीं होंगे। इसीलिए क्या होता है, जो रेस्पिरेटरी सरफेसेस होते हैं जहाँ पे कि Respiration होता है या फिर गैशियस एक्सचेंज होता है, वो सरफेस मोस्टली कैसे होते हैं, मॉइस्ट सरफेस आपको देखने को मिलेंगे। सो ये जो अर्थवर्म होता है, अर्थवर्म का जो स्किन है या फिर इसका अपर सरफेस जो है ये मॉइस्ट सरफेस होता है। इनके पास जो क्यूटिकल होते हैं ये मॉइस्ट होते हैं। सो इनके पास क्या प्रेजेंट है, मॉइस्ट क्यूटिकल प्रेजेंट है। इसीलिए यहाँ पे जो Breathing है या गैशियस एक्सचेंज है ये किसके थ्रू होता है, इसी क्यूटिकल के थ्रू इस तरह से इनका एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है। नेक्स्ट बात करते हैं कुछ इंसेक्ट्स के बारे में। इंसेक्ट्स में क्या प्रेजेंट होता है, ट्रैकियल ट्यूब्स प्रेजेंट होते हैं। इंसेक्ट के बारे में अगर हम बात करें, फॉर एग्जांपल आप बात कर सकते हैं कॉकरोच के बारे में, एक एग्जांपल ले सकते हैं कॉकरोच। इससे आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछ लिया जा सकता है कि इंसेक्ट में कैसे एक्सचेंज ऑफ गैसेस होते हैं। तो इंसेक्ट में क्या प्रेजेंट होता है, इनके पास प्रेजेंट होता है ट्रैकियल ट्यूब्स। अब सवाल ये उठता है कि ये ट्रैकियल ट्यूब्स क्या होते हैं, इसको ध्यान से ये देखना। अगर मान लो ये एक इंसेक्ट या फिर कॉकरोच का बॉडी है, इनके बॉडी में क्या होता है, इनके सरफेस पे छोटे-छोटे इस तरह से होल प्रेजेंट होते हैं। ये होल क्या काम करता है, इससे क्या होगा, आपका, अ, गैशियस एक्सचेंज होता है। सो इसके थ्रू क्या होता है, एक नेटवर्क इस तरह से बना हुआ होगा, इस तरह से आपको इसके अंदर नेटवर्क देखने को मिलेगा। और ये जो नेटवर्क है इसे हम क्या बोल देते हैं, ट्रैकियल ट्यूब बोल देते हैं। ये फर्दर आगे बहुत ज़्यादा एलाबोरेटेड होता है, मैं यहाँ पे इतना नहीं बना पा रही हूँ, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि इंसेक्ट के पास क्या प्रेजेंट होगा, ट्रैकियल ट्यूब्स प्रेजेंट होंगे। और इन्हीं ट्रैकियल ट्यूब के थ्रू ये क्या करते हैं, गैशियस एक्सचेंज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ते हैं और ऑक्सीजन को अंदर ले लेते हैं।
उसी तरह से अगर हम कुछ एक्वाटिक आर्थ्रोपोड्स के बारे में बात करें, जैसे कि नाम से क्या पता चल रहा है, ये एक्वाटिक है। एक्वाटिक मतलब आइदर ये फ्रेश वाटर में रह सकते हैं या फिर ये मरीन एनवायरनमेंट में रह सकते हैं। ओके, कुछ आर्थ्रोपोड का एग्जाम्पल आप खुद सोच सकते हैं, नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा ये जो आर्थ्रोपोड्स होते हैं या फिर जो मोलस्का होते हैं उसके बारे में। सो एक्वाटिक आर्थ्रोपोड्स एंड जो मोलस्का होते हैं, एक्वाटिक आर्थ्रोपोड एंड मोलस्क में क्या प्रेजेंट होता है, इनके पास प्रेजेंट होता है गिल्स। गिल्स जैसे कि आपने देखा होगा, फिशेस में भी देखा होगा, गिल्स से क्या होता है, जो वाटर होता है वो गिल्स किस तरह का स्ट्रक्चर होता है, एक छोटा सा फैन लाइक स्ट्रक्चर होगा इस तरह का, मतलब एक सरफेस होगा जो कि एक दूसरे के ऊपर ऐसे रैप्ड होंगे। और यहाँ से क्या होता है, जैसे ही वाटर पास करता है, ये गिल्स मूव करते रहते हैं, मूव करते रहेंगे तो यहाँ से क्या होगा, वाटर पास होगा। वाटर अगर इसके अंदर आता है तो हम जानते हैं जो एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो अपना ऑक्सीजन कहाँ से लेते हैं, पानी से ही लेंगे क्योंकि वो पानी के अंदर ही रह रहे हैं। सो वाटर के अंदर जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, जब वाटर इस गिल्स के अंदर आता है तो उसके साथ साथ क्या आ जाता है, ऑक्सीजन भी आ जाता है। सो, इस गिल्स के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगे इस तरह से। गिल्स के अंदर क्या प्रेजेंट होंगे, ब्लड वेसल्स बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होंगे। और ये जो ब्लड वेसल्स होते हैं यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, मैक्सिमम कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होगा, क्योंकि हमारा जो बॉडी है, जो भी गिल, जो भी एक्वाटिक आर्थ्रोपोड्स होते हैं या मोलस्का होते हैं, उनके अंदर सेल्स होंगे और सेल्स क्या प्रोड्यूस कर रहे होंगे, कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोडक्शन कर रहे होंगे। और ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है, यहाँ पे सरफेस पे आके मतलब ब्लड वेसल्स में एक्यूमुलेट होता है। और जैसे ही ये गिल्स वाटर को अंदर लेके आते हैं तो यहाँ से और क्या आ जाता है, ऑक्सीजन आ जाता है। तो ऑक्सीजन वाटर में है और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे आपके ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट है। तो यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर में चला जाएगा और ये जो ऑक्सीजन बाहर प्रेजेंट है, वाटर में प्रेजेंट है, ये ब्लड वेसल्स में आ जाएगा। और इसी तरह से क्या होता है, गैशियस एक्सचेंज हो जाता है। मोस्टली जो एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं गिल्स यूज़ करते हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, इसके साथ भी और भी बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो यूज़ होते हैं, लेकिन एक्वाटिक आर्थ्रोपोड, मॉलस्क या हम बात करें फिशेस के बारे में, फिशेस के पास भी क्या प्रेजेंट होता है, गिल्स प्रेजेंट होता है। लेकिन फिशेस किसके अंडर आते हैं, ये वर्टिब्रेट के अंदर आते हैं। और अभी हम क्या बात कर रहे हैं, इन वर्टिब्रेट्स के बारे में बात कर रहे हैं। सो, ये था कुछ एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स के बारे में। उसके साथ साथ हम बात करते हैं कुछ टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म। टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म कौन होते हैं, जो टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में रहते हैं, जो वाटर में नहीं रहते। ओके, टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म के पास क्या प्रेजेंट होता है, आप जानते हैं, एक एग्जाम्पल ले सकते हैं ह्यूमन का। टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म के पास मोस्टली क्या होता है, इनके पास लंग्स प्रेजेंट होता है।
लंग्स प्रेजेंट होता है और इसे हम क्या बोलते हैं, इनके अंदर जो Respiration होता है इसको हम बोलते हैं पल्मोनरी Respiration. ओके, यहाँ पे हम बोलते हैं इसे पल्मोनरी Respiration। पल्मोनरी Respiration क्यों बोला जाता है इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे जब हम ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में डिस्कशन करेंगे। सो, आप जानते हैं लंग्स यहाँ पे टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलेगा। लंग्स एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर की बहुत सारे नेटवर्क प्रेजेंट होते हैं जहाँ पे कि ब्लड वेसल्स आएंगे और यहाँ पे जो नेटवर्क प्रेजेंट होता है, क्या प्रेजेंट होगा यहाँ पे, इसके सरफे, इसके एंड पार्ट में प्रेजेंट होता है एल्वियोली। और ये जो एल्वियोली होते हैं ये बैग लाइक स्ट्रक्चर होते हैं और इन्हीं बैग लाइक स्ट्रक्चर के अंदर क्या होता है, गैशियस एक्सचेंज होता है। So terrestrial organism lungs use करते हैं अपने गैशियस एक्सचेंज के लिए। उसी तरह से अगर हम दूसरे वर्टिब्रेट्स के बारे में बात करें तो वर्टिब्रेट में क्या होता है, जो फिशेस होते हैं, जो भी आपको फिशेस नज़र आएंगे, ये फिशेस क्या यूज़ करते हैं, अभी हमने बात किया फिशेस यूज़ करते हैं गिल्स अपने Respiration के लिए। उसी तरह से जितने भी आपको उसके बाद देखने को मिलेंगे, फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे एम्फीबियंस देखने को मिलेंगे, ओके, वर्टिब्रेट में एम्फीबियंस, उसके बाद रेप्टाइल्स, उसके बाद आ गए बर्ड्स, उसके बाद ममल्स। ये चारों ग्रुप और ये चारों जो वर्टिब्रेट्स हैं ये क्या यूज़ करते हैं, ये यूज़ करेंगे लंग्स फॉर Respiration। उसके साथ साथ एक एक्सेप्शन है या फिर एक फर्दर एग्जाम्पल आपको ध्यान में रखना है एम्फीबियंस के बारे में। एम्फीबियन में भी जो फ्रॉग होते हैं ये क्या यूज़ करते हैं, ये यूज़ करते हैं मॉइस्ट सरफेस, मतलब फ्रॉग दोनों तरफ से Respiration कर सकता है, ये अपना लंग्स भी यूज़ कर सकता है और ये अपना बॉडी सरफेस भी यूज़ कर सकता है। अगर मैं यहाँ पे एक फ्रॉग का सरफेस ड्रॉ करूँ, मान लो ये एक फ्रॉग है, तो इसका जो सरफेस है ये कैसा होता है, ये मॉइस्ट सरफेस होता है। और हम थोड़ी देर पहले ही बात कर रहे थे, जो सरफेस मॉइस्ट होता है वो रेस्पिरेटरी ऑर्गन की तरह काम कर सकता है। ऐसा नहीं है कि हमेशा करेगा, लेकिन ये कर सकता है, क्योंकि इसके थ्रू क्या होगा, गैशियस एक्सचेंज पॉसिबल है। सो, ये जो फ्रॉग्स होते हैं जो एम्फीबियन कैटेगरी में आते हैं, ये कैसे Respiration कर सकते हैं, या इधर लंग्स से Respiration कर सकते हैं या फिर ये अपने मॉइस्ट सरफेस के थ्रू भी Respiration कर सकते हैं। सो, ये था कुछ एग्जाम्पल। <clears throat> होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कौन सा ऑर्गन, कौन से ऑर्गेनिज्म, कौन से रेस्पिरेटरी ऑर्गन या फिर एक्सचेंज Of Gases के लिए कौन से ऑर्गन्स को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम फर्दर बात करेंगे ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में, एलाबोरेटली हम बात करेंगे। सो तब तक के लिए stay tuned and thank you so much for watching this lecture.